Hello everyone, this is Diksha Rathour and welcome back to my channel. So friends, chapter 25 के हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे और चैप्टर का नेम है अधिगम और अध्यापन की बुनियादी प्रक्रियाएँ शिक्षण। तो इससे रिलेटेड हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के लिए प्रयोग में लाई जाती है? वर्णन करना, पहचान करना, अंतर करना या वर्गीकृत करना। तो ऑप्शंस को देखिए और क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़िए। तो संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के लिए प्रयोग में लाई जाती है कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया? तो वो है अंतर करना, ठीक है, डिफरेंस करना। तो आंसर सही हो जाएगा सी आंसर। संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग या विश्लेषण। तो न्यूनतम स्तर जो है वो है ज्ञान, ठीक है, फर्स्ट आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षार्थियों से यह अपेक्षा करना कि वे ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत कर देंगे जिस रूप में उन्होंने उसे ग्रहण किया है। तो ऑप्शंस देखिए, अच्छा है क्योंकि यह शिक्षक के लिए आंकलन में सरल है, एक प्रभावी आंकलन युक्ति है, समस्यात्मक है क्योंकि व्यक्ति अनुभवों की व्याख्या करते हैं और ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करते, अच्छा है क्योंकि जो भी हमारे मन में है हम उसे रिकॉर्ड करने लगते हैं। तो टीचर्स, टीचर जो है ये बच्चों से एक्सपेक्ट करता है कि उन्होंने आ, मतलब जो उनको ज्ञान सिखाया है, ठीक है, तो वो उसको उसी रूप में प्रस्तुत करें। और ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि जब भी हमारा कोई एक्सपीरियंस होता है तो हम एज it is जो है वो हम एक्सप्लेन नहीं करते हैं, ठीक है। तो आंसर सही हो जाएगा हमारा यहाँ पर सी आंसर, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण के संदर्भ में सही नहीं है? शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, शिक्षण एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, शिक्षण एक प्रभाव निर्देशित प्रक्रिया है, या शिक्षण केवल कक्षा तक सीमित रहने वाली प्रक्रिया है। फोर में आंसर बताइए। तो फोर्थ का आंसर सही हो जाएगा, शिक्षण केवल कक्षा तक सीमित रहने वाली प्रक्रिया है, क्योंकि नेगेटिव में हमें चुनाव करना था, जो सही नहीं है वो है डी आंसर। आगे बढ़ते हैं। शैक्षिक उद्देश्य के ब्लूम के वर्गीकरण के भावात्मक पक्ष से निम्न में से कौन सा स्तर संबंधित नहीं है? व्यवस्थापन, अनुक्रिया, आग्रहण या ज्ञान। आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर ज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संज्ञानात्मक क्षेत्र से नहीं है? अनुमूल्यन, अनुप्रयोग, बोध या ज्ञान। तो संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है तो वो है अनुमूल्यन।
आगे बढ़ते हैं, बालक के व्यवहार का कौन सा पक्ष उसकी रुचियों तथा मनोवृत्तियों से संबंधित होता है? तो वो होता है भावनात्मक पक्ष। ये यूपी असिस्टेंट टीचर 2018 में जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा बच्चों की सहायक होती है उनके शारीरिक विकास में, केवल मानसिक विकास में, सर्वांगीण विकास में या केवल चरित्र विकास में। एट में आंसर सही हो जाएगा ओवरऑल डेवलपमेंट में, यानी सर्वांगीण विकास में। आपके अनुसार शिक्षण है एक प्रक्रिया, एक कला, एक कौशल, बी और सी दोनों। तो शिक्षण जो है एक कला भी है और एक कौशल भी है, तो आंसर सही हो जाएगा डी आंसर। शिक्षा का उद्देश्य है अच्छा नागरिक बनाना, ऐसे व्यक्तियों का निर्माण जो समाज के लिए उपयोगी हो, व्यवहारिकता व्यवहारिकता का निर्माण करना या उपरोक्त सभी। तो शिक्षा का उद्देश्य है, आंसर सही हो जाएगा ये सभी। ठीक है, ये तीनों ही ऑप्शन सही है, ये शिक्षा के उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं, कक्षा शिक्षण में अधिगम को किस रूप में पहचाना जाता है? व्यक्तिगत समायोजन, सामाजिक व राजनीतिक भिन्नता, व्यवहार परिवर्तन या विशेष बड़े रोजगार के लिए तैयार करना। तो इलेवन में आंसर राइट होगा व्यवहार परिवर्तन। ठीक, आप ना वीडियो को पॉज कर लिया करो। ब्लूम के वर्गीकरण के आधार पर उद्देश्य आधारित प्रश्नों के निर्माण में कौन सा विकल्प असंगत है? विश्लेषण, मूल्यांकन, आत्मानुभूति या अनुप्रयोग। तो कौन सा विकल्प असंगत है? तो वो आपका हो जाएगा आत्मानुभूति। ठीक है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, तो ये हमारे पास ऑप्शन है। व्यावसायिक कौशल का विकास करना विद्यार्थियों में, या सामाजिक चेतना का विकास करना, परीक्षा के लिए तैयार करना या व्यवहारिक जीवन के लिए तैयार करना। तो शिक्षा का उद्देश्य होता है व्यवहारिक जीवन के लिए तैयार करना, तो डी आंसर सही है। शिक्षण को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है। अधिगम का सरलीकरण, शिक्षकों द्वारा ज्ञान का स्थानांतरण तथा छात्र द्वारा ज्ञान को ग्रहण करना, पाठ्यपुस्तकों को पढ़ना या शिक्षकों द्वारा ज्ञान का स्थानांतरण। तो 14 में आंसर सही हो जाएगा हमारा बी आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य हैं। बालकों में विषयों का ज्ञान व उनका मानसिक विकास करना, विषयों का ज्ञान देना व परीक्षा के लिए तैयार करना, विषयों का ज्ञान देना व उसको कंठस्थ करवाना या विषयों का ज्ञान देना व व्यवसायिक कौशल का विकास करना।
तो फिफ्टीन में आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर हमारा बालकों में विषय को, विषयों का ज्ञान व उसका मानसिक विकास करना। ये आंसर सही है। निम्न में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? शिक्षण में सुधार किया जा सकता है, शिक्षण औपचारिक एवं अनौपचारिक है, शिक्षण विज्ञान के साथ साथ कला भी है या शिक्षण अन्वेषण है। तो जो सत्य नहीं है तो वो कि शिक्षण अन्वेषण है, ये कथन सत्य नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अधिगम का शिक्षा में योगदान है, व्यवहार परिवर्तन में, नवीन अनुभव प्राप्त करने में, समायोजन में या इनमें से सभी में। सेवनटीन में आंसर सही हो जाएगा इनमें से सभी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित रिक्त स्थान के लिए सही उत्तर का चयन करें। संज्ञानात्मक एवं मनोप्रेरणा, ज्ञानात्मक, भावात्मक या शारीरिक क्षमता। तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा हमारा, वो है सी आंसर भावात्मक। ठीक है, सी आंसर राइट है। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है आजीविका कमाना, बच्चे का सर्वांगीण विकास करना, पढ़ना व लिखना सीखना या बौद्धिक विकास। तो शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है तो ये है बच्चे का सर्वांगीण विकास। ब्लूम की टेक्सोनॉमी डैश की पदानुक्रमिक व्यवस्था है, पाठ्यचर्या संबंधी घोषणाओं, पठन कौशल, संज्ञानात्मक उद्देश्यों या उपलब्धि लक्ष्यों। ट्वेंटी में आंसर सही हो जाएगा हमारा संज्ञानात्मक उद्देश्यों। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाई जाती है? वर्णन करना, पहचान करना, अंतर करना या वर्गीकृत करना। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर अंतर करना। ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। शिक्षा शास्त्र बच्चों के प्रदर्शन को प्रभावित करता है क्योंकि यह बच्चों को डैश में सक्षम बनाता है। समान चीज़ों का बार बार अभ्यास करने, अधिक अनुशासित होना, अत्यधिक कक्षा कार्य, क्लास वर्क और गृह कार्य, होमवर्क करना या अधिगम में सुनना और व्यस्त रहना। तो ट्वेंटी टू में आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ा करो। आंसर सही हो जाएगा कि यह बच्चों को डैश में सक्षम बनाता है, तो आंसर है अधिगम में सुनना और व्यस्त रहना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक विज्ञान शिक्षक छात्रों को ठोस, तरल और गैस के उदाहरण देने के लिए कहता है। यह उदाहरण संबंधित है ज्ञान उद्देश्य, समझ उद्देश्य, प्रयोग उद्देश्य या कौशल उद्देश्य। सॉलिड, लिक्विड एंड गैस के उदाहरण देने के लिए कहता है टीचर बच्चों को, तो ये समझ उद्देश्य का ये उदाहरण है। ठीक, अंडरस्टैंडिंग। एक अध्यापक कुछ निर्देशन लिखता है ताकि छात्र लोकतंत्र का अर्थ समझने में सक्षम हो। यह उद्देश्य किस संकल्पना के अंतर्गत आएगा? कौशल, संश्लेषण, बोध या विश्लेषण।
तो ट्वेंटी फोर में आंसर हमारा सही होगा बोध। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ निम्नलिखित में से किसने अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया? Kohler, Skinner, B S Bloom या थॉर्नडाइक? तो किसने अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया? तो वो है बी एस ब्लूम। व्यवहार का करना किस पक्ष में आता है? ऑप्शन है सीखने के गतिक क्षेत्र, सीखने के भावनात्मक क्षेत्र, सीखने के मनोवैज्ञानिक क्षेत्र या सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र। तो ये किसमें आता है? तो ये आता है सीखने के गतिक क्षेत्र में। आगे है, शिक्षण एक प्रक्रिया है। शिक्षण द्वारा अधिगमकर्ता को ज्ञान के स्थानांतरण की, अधिगम को निर्देशित करने की, अनुदेशन देने की या शिक्षण शिक्षण अधिगम का सरलीकरण करने की। तो टीचिंग एक प्रोसेस है शिक्षण अधिगम का सरलीकरण करने की। डी आंसर सही है। शिक्षण के आधार पर इसके कितने चर हैं? एक, दो, तीन या चार? तो आंसर क्या सही होगा हमारा? तीन चर। कौन सा है? आश्रित चर, स्वतंत्र चर और मध्यस्थ चर। ठीक है, ये तीन चर है शिक्षण के आधार पर और इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, वो देख लेना आप। पाठ्यक्रम निम्नलिखित में से शिक्षण के कौन से चर में आता है? आश्रित चर, मध्यस्थ चर, स्वतंत्र चर या इनमें से कोई नहीं? तो पाठ्यक्रम जो है मध्यस्थ में आता है, मीडियम में आता है। स्मिथ के स्मिथ ने शिक्षण की त्रिध्रुवी प्रक्रिया में कार्यवाहक माना है। अभिभावक को, शिक्षण को, सॉरी, शिक्षक को, शिक्षार्थी को या पाठ्यक्रम को। तो स्मिथ ने जो है शिक्षण को त्रिध्रुवी प्रक्रिया माना है। तो इन्होंने कार्यवाहक माना है शिक्षक को, टीचर को। ठीक है? शिक्षा की प्रक्रिया के अंग होते हैं शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम या ये सभी। तो ये तीनों ही अंग होते हैं शिक्षा की प्रक्रिया के, तो डी आंसर यहाँ पर सही है। निम्न में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है? परावर्ती स्तर, अभिप्रेरणा स्तर, स्मृति स्तर, अवबोध स्तर। थर्टी टू में आंसर सही हो जाएगा अभिप्रेरणा स्तर। ठीक है, जो शिक्षा का स्तर नहीं है। स्मृति स्तर एवं बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान की संरचना में कौन सा सोपान उभयनिष्ठ है? सामान्यीकरण, अन्वेषण, प्रस्तुतिकरण या तैयारी। थर्टी थ्री में आंसर सही हो जाएगा हमारा प्रस्तुतिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मॉरिसन ने बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान में पाँच पदों का वर्णन किया है। वे हैं प्रस्तुतिकरण, खोज, संगठन व्यवस्था, आत्मीकरण, वाचन, अभिव्यक्तिकरण। तो इनका सही क्रम हमें बताना है, तो देख लीजिए ऑप्शंस को।
तो सबसे पहले इसमें जो आएगा वो है खोज करना, देन उसके बाद प्रस्तुत करना, उसके बाद आत्मीकरण करना, देन उसको संगठित करना, व्यवस्था करना, देन वाचन करना। इट मीन्स आंसर सही हो जाएगा बी आंसर। आप इसको ध्यान से देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शिक्षण का है? परावर्तक, अंतक्रियात्मक, प्रक्षेपण या संकलित? थर्टी फाइव में आंसर सही हो जाएगा अंतक्रियात्मक। भारतवर्ष में प्राइमरी शिक्षा निम्नलिखित पर बल देती है। बोध का विकास करना, आध्यात्मिक पक्ष पर बल देना, विवेचनात्मक चिंतन का विकास करना या रटने को प्रेरित करना। तो आंसर सही हो जाएगा बोध का विकास करना। निम्न में कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? विभेदीकरण स्तर, स्मृति स्तर, चिंतनशील स्तर या समझ स्तर? तो शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है, वो है विभेदीकरण स्तर। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता? नहीं करता बताना है। समानता और अंतर देखने और सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों की सहायता करना, विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और एक प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, परिघटना या अवधारणा को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थियों को कहना, या नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाना। तो थर्टी एट में आंसर हमारा सही हो जाएगा, वो है बी आंसर, विद्यार्थियों को एकांकी तथ्यों और प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना। ठीक, बच्चे उसी वातावरण में सीख सकते हैं जहां उनके अनुभव एवं भावनाओं को उचित स्थान मिले, उन्हें खेलने का मौका मिले, उन्हें मित्र बनाने का मौका मिले या कड़ा अनुशासन हो। तो बच्चे किस इन्वायरमेंट में सीख सकते हैं जहां पर उनके जो एक्सपीरियंस हैं, उनके जो फीलिंग्स हैं, उनको उचित सम्मान मिले। ये आंसर सही है। वह विशेषता जो कि सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है, आमने सामने अंतःक्रिया, व्यक्तिगत जवाबदेही, कार्यों पर जोर या शिक्षक केंद्रित। तो ये नहीं होनी चाहिए शिक्षक केंद्रित, क्योंकि विद्यार्थी केंद्रित होनी चाहिए। तो डी आंसर सही है। एक शिक्षक को कक्षा में कार्य करना चाहिए प्रगतिशील भूमिका में, प्रभुत्ववादी भूमिका में, प्रजातांत्रिक भूमिका में या प्रभावशाली भूमिका में। फोर्टी वन में आंसर सही हो जाएगा प्रजातांत्रिक भूमिका में, डेमोक्रेटिक में। कौन सा सीखना स्थायी होता है? रटकर, सुनकर, समझकर या देखकर? तो कौन सा सीखना परमानेंट होता है? जब हम समझते हैं। ठीक। कक्षा कक्ष का वातावरण होना चाहिए शांत, शोरगुल से भरा, अनुशासन से पूर्ण या मित्रतापूर्ण।
तो ये होना चाहिए मित्रतापूर्ण। ठीक है? ठीक है डियर। आगे है, अपनी कक्षा के एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना चाहता है तो उसे, यानी उसको सिर्फ एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को बदलना है तो क्या करेगा टीचर? तो उसके समूह के सभी सदस्यों की जो प्रवृत्ति है वो बदलनी होगी। ठीक है, सी आंसर सही है। प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है? सत्ताधारी नेतृत्व, प्रजातांत्रिक नेतृत्व, अहस्तक्षेपी नेतृत्व या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर प्रजातांत्रिक नेतृत्व। ठीक है। शिक्षण का सत्तावादी स्तर है शिक्षक केंद्रित, छात्र केंद्रित, प्रधानाध्यापक केंद्रित या अनुभव केंद्रित। तो ये होगा शिक्षण का जो सत्ता, यानी सत्ता जिसके हाथ में होती है, जो उसको मैनेज करता है, हैंडल करता है, तो वो है शिक्षक केंद्रित। ठीक है। अधिगम के एक अनुकूल वातावरण में डैश के अलावा निम्नलिखित विशेषताएँ उपस्थित होती हैं। शिक्षार्थी को स्वायत्तता, बहुविषयक दृष्टिकोण, शिक्षक की निगरानी या लचीली प्रक्रिया। तो 47 में आंसर सही हो जाया, आंसर हो जाएगा। इसमें पूछा है ना अनुकूल वातावरण में डैश के अलावा, तो सिर्फ इसके अलावा, शिक्षक की निगरानी के अलावा, तो ये जो भी विशेषताएँ हैं वो उपस्थित होंगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बच्चों में सीखने और सुनने के लिए अधिगम योग्य वातावरण के लिए निम्नलिखित में से कौन उपयुक्त है? शिक्षार्थी को कुछ यह छूट देना कि क्या सीखना है और कैसे सीखना है, एक लंबे समय के लिए निष्क्रिय रूप से सुनना, निरंतर गृह कार्य देते रहना या सीखने वाले द्वारा व्यक्तिगत कार्य करना। 48 में आंसर क्या सही होगा? तो ये है हमारा फर्स्ट आंसर कि बच्चों को ये छूट देना कि क्या सीखना है और कैसे सीखना है। ठीक, अगला है एक बच्चे के लिए अनुकूल अधिगम वातावरण डैश में निम्न होगा। शिक्षार्थी अनुशासन, शिक्षार्थी को स्वायत्तता, रैखिक अनावरण या शिक्षक का अधिकार। तो बच्चे के लिए अनुकूल अधिगम वातावरण इनमें से कौन सा होगा? शिक्षक, शिक्षार्थी को स्वायत्तता। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम से संबंधित समस्या है? विषय वस्तु को समझने की समस्या, कक्षा कक्ष में अनुशासनहीनता, परीक्षा में नकल करना या कक्षा में देरी से पहुंचना।
फिफ्टी में आंसर सही हो जाएगा हमारा ए आंसर, विषय वस्तु को समझने की समस्या। तो ये आज के हमारे इस चैप्टर के फिफ्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो फिनिश होते हैं। आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट में बताइए। So thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब रखा, जय भोलेनाथ।